नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अब भी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, 27 अप्रैल 2024 शनिवार की रात चुपचाप फेंक देना। यहां पर एक लौंग जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी आपको मुक्ति। भगवान shanidev महाराज जी की कृपा से आपके जीवन में होगी धन की वर्षा, बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको लौंग के उन प्राचीन काल के समय के महा उपाय के बारे में बताने जा रहे हैं, जो बहुत ही आसान से उपाय है। और यह अचूक उपाय शनिवार के दिन केवल 2, 4, 5 मिनट निकाल करके यदि कर लेते हैं तो shanidev जी की कृपा से आपके जीवन में आपको समस्त प्रकार के दुखों से, परेशानियों से और कष्टों से तुरंत के तुरंत मुक्ति मिल जाएगी। आपके जीवन में आपको shanimaharaj जी की वो कृपा प्राप्त होगी, जिसके पश्चात आप जिस कार्य भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। हिंदू धर्म ग्रंथों में जैसे कि vastu Shastra, तंत्र शास्त्र में लौंग के उपाय को सबसे उत्तम उपाय बताया गया है। कहा गया है कि यदि शनिवार के दिन सही मुहूर्त पर लौंग का उपाय किया जाए तो वो कभी भी विफल नहीं जाता है, कभी भी खाली नहीं जाता है। माँ laxmi जी हो गई, माता दुर्गा जी हो गई, भगवान विष्णु जी हो गए, भगवान गणेश जी हो गए। यदि इनकी पूजा पाठ में लौंग का उपयोग ना किया जाए तो इनकी पूजा संपन्न नहीं मानी जाती है। कहा जाता है कोई व्यक्ति सही क्रिया अनुसार लौंग का उपाय कर लें तो उसको कई देवी देवताओं का आशीर्वाद मिल सकता है। आपको बात है शायद पता ना हो दोस्तों, Jyotish Shastra में साफ साफ लिखा हुआ है, यदि लौंग का उपाय किसी व्यक्ति के लिए किया जाए तो उस व्यक्ति की बंद किस्मत के ताले को खोला जा सकता है। लोगों का उपाय केवल इसलिए किया जाता है दोस्तों ताकि जीवन में चल रही है हर प्रकार की परेशानियों से आपको तुरंत के तुरंत मुक्ति मिल जाए। लौंग के उपाय को करने की बस यहां शर्त होती है कि इसको आपको सही दिन पर सही मुहूर्त पर करना होता है, जिसके पश्चात आपके जीवन की कोई भी परेशानी हो, कोई भी कष्ट हो, तुरंत के तुरंत आपको उससे मुक्ति मिल जाती है। दोस्तों, आज के इस छोटे से आपको लौंग के उन गुप्त उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके बारे में हमारे तंत्र शास्त्र, Jyotish Shastra और कई धर्म ग्रंथों में साफ-साफ लिखा हुआ है। और इन उपायों को करने के पश्चात आप मान के चलिए आप जीवन में किसी भी तरीके की समस्या से फंसे हों, किसी भी तरीके की परेशानी का सामना कर रहे हों और किसी भी दुख से टूट चुके हों, हर तरह बाधाओं से आपको तुरंत के तुरंत मुक्ति मिल जाएगी।
दोस्तों, मान लीजिए आपके जीवन में पहले पैसा आ रहा था, फिर पैसा आते आते बंद हो गया। पहले आपका व्यापार चल रहा था, अब आपका व्यापार पूरी तरह से ठप पड़ गया है। आपके जीवन में आप यह देख रहे हैं कि आपके ऊपर कोई असर दोष लगा हुआ है, जैसे शनि दोष, मंगल दोष, जिसकी वजह से आपके जीवन में बहुत सारी बाधाएं आपको घेर के खड़ी हुई हैं। आप नौकरी की तैयारी कर कर के थक चुके, आपकी नौकरी नहीं लग रही है। आपको किसी ऐसी बीमारी ने जकड़ लिया है जिसका इलाज करा करा के आप थक चुके हैं, परंतु आपको कोई लाभ नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों, बस आप शनिवार के दिन दो चार पाँच मिनट निकाल लीजिए और लौंग के उस उपाय को कर लीजिए जो आज के फिर हम आपको बताने जा रहे हैं। शनिवार के दिन लौंग के यह उपाय करने के पश्चात आप खुद देखेंगे क्या आपके जीवन में कैसे आपको धन, दौलत, सुख, समृद्धि की प्राप्ति होगी होगी। आपकी कोई मनोकामना होगी, जैसे यदि आपकी कोई नौकरी की चाहत होगी, आपकी नौकरी लग जाएगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, आपको बीमारी से मुक्ति मिल जाएगी। shanimaharaj जी की कृपा से आपके जीवन में आपको सुख शांति की प्राप्ति होगी। इसीलिए दोस्तों, यदि आप भी चाहते हैं कि shanidev जी की कृपा आप पे और आपके परिवार पर सदैव बने रहे, shanidev महाराज जी का वो आशीर्वाद आपको मिले जिसके पश्चात आपके जीवन में किसी भी प्रकार की समस्या का आपको सामना करना पड़े और आप जिस कार्य को भी शुरू करें उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त हो, तो पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पहले वो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तुरंत का तुरंत दीजिए जय shanimaharaj जी की ओर। एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डाल दीजिएगा ताकि आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय हो जिसको करके आप लाभ पा सकते हैं, वो आपके हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। ले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों, एक बात का ध्यान रखिएगा, ये जो हम लौंग का आपको उपाय बता रहे हैं ये है बहुत आसान से उपाय और ये उपाय करने के पश्चात आपको तुरंत ही लाभ मिलेगा। बस शनिवार के दिन इन उपायों को आपको सही मुहूर्त पर करना होगा। लेकिन एक बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा, हमारे vastu Shastra के अध्याय नंबर चौरासी में साफ-साफ लिखा हुआ है, लौंग का उपाय यदि किया जाए सही मुहूर्त पर तो उसे लाभ तुरंत मिलता है, लेकिन लौंग के उपाय को गलत मुहूर्त पर किया जाए तो उसका दुष्प्रभाव आपको देखने को मिलता है और कई देवी देवताओं का क्रोध भी आपको झेलना पड़ता है। कहने का मतलब यह है, जितना भी हम आपको उपाय बताने जा रहे हैं, इन उपायों को करने की एक मुहूर्त होगी। मुहूर्त पर किए गए यह उपाय खाली जा ही नहीं सकते, इनका आपको लाभ मिलेगा ही मिलेगा।
लेकिन दोस्तों, यदि आपने गलत मुहूर्त पर यह उपाय किए तो दोस्त तो आपको इसका प्रभाव देखने को मिल सकता है। इसीलिए हर उपाय को कहीं पर लिख लीजिए, उपायों को किस मुहूर्त पर करना है वो भी लिख लीजिएगा। और आपसे निवेदन है दोस्तों, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तुरंत के तुरंत वीडियो को लाइक कर दी जाए। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो धन प्राप्ति का महा उपाय। अब आप ये देख रहे हैं कि पहले आपके जीवन में धन आ रहा था, फिर धन या बंद हो गया। आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते बंद हो चुके हैं। आपके में भी फिजूल खर्ची बढ़ गई है। जो आप मेहनत करके, परिश्रम करके, पैसा कमा करके लाते हैं, वह ऐसे ही खर्च हो जाता है और आपको पता नहीं चलता है। आपने ऐसा कोई कर्जा लिया हुआ था, पहले तो आप कर्ज को निपटा ले रहे थे, लेकिन अब कर्ज वापस कर पाने में आप असक्षम होते हुए चला रहे हैं और उस कर्ज के बोझ में दब गए हुए चले जा रहे हैं। तो दोस्तों, जीवन में यदि चल रही है आपके धन संबंधित परेशानी, तो यह उपाय कीजिए जो आपको आपको बताने जा रहे हैं। लेकिन इस उपाय को करने के लिए आपको पांच शनिवार आपको वह उपाय करना होगा जो आपको हम बताने जा रहे हैं। पांच शनिवार का मतलब है पांच सप्ताह और पांच सप्ताह का मतलब है पांच सप्ताह। तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं। तामसिक भोजन का मतलब होता है कपान, मसाला, शराब, मदिरा, मछली, अंडा, ये सब बिल्कुल ही आपको छोड़ना होगा। पांच सप्ताह के लिए सब छोड़ दीजिए। और ये उपाय कि जो आपको बताने जा रहे हैं, और अवश्य ही आपके जीवन से धन संबंधित परेशानी आराम से खत्म हो जाएगी। तो आपको क्या करना है, देखिए, आपको पहले शनिवार को नहाना धोना है। सूर्यास्त जैसे ही हो जाए, सूर्यास्त होने के पश्चात आपको अपने घर पर एक काला कपड़ा लेना है। काले कपड़े में डालना है आपको ग्यारह लौंग, बहुत ध्यान से सुनेगा दोस्तों, ग्यारह लौंग, एक मुट्ठी काला तेल और उस पर रखना है एक रुपया का सिक्का। अब आपको इस काले कपड़े की बनानी है पोटली। पोटली बनाते वक्त काले धागे का इस्तेमाल कीजिएगा। अब आपने ये पोटली बना ली। अपने घर से चमेली के तेल का दीपक लीजिए। दोस्तों, बहुत से लोग गलती क्या कर देते हैं, इस उपाय में वो सरसों के तेल का दीपक लेते हैं, लेकिन यह सुबह में चमेली के तेल का दीपक भी आता है। चमेली के तेल का दीपक लीजिए। shanimaharaj जी के मंदिर जाइए, shanimaharaj जी के मंदिर जाइए। सबसे पहले चमेली का तेल का दीपक जला दीजिए। ये जो पोटली आपने बनाई है, shanimaharaj जी के मंदिर के बाहर जितने भी हैं उनमें से किसी भी एक भिक्षुक को यह पोटली दे दीजिए। पांच शनिवार यह उपाय कर लीजिए। shanimaharaj जी की कृपा से आपके जीवन के धन संबंधित सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी और आपके जीवन में जो धन आएगा वो रुकेगा भी, टिकेगा भी और उसमें वृद्धि भी होगी। धन आने के कई प्रकार के रास्ते आपके जीवन में खुल जाएंगे। यह प्राचीन काल के समय का महा उपाय, इस उपाय को करना मत भूलिएगा।
दूसरा उपाय है शत्रुओं से मुक्ति पाने का महा उपाय। दोस्तों, ये बात तो आप लोग जानते होंगे कि आज का समाज एक ऐसा समाज है जिसमें यदि आप शांति से जीना चाहते हैं तो लोग आपसे चढ़ने लग जाते हैं और इसके बदले वो क्या करते हैं, आपके शत्रु बन जाते हैं। आपके घर पर Kala Jadu, काली विद्या या आपके ऊपर कोई ऐसी बुरी ताकत पीछे लगा देते हैं जिसकी वजह से आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ जाता है। आप जो उपाय हम आपको बताने जा रहे हैं, यह उपाय केवल तीन शनिवार कर लीजिए। तीन शनिवार के पश्चात आपका कोई भी शत्रु होगा, वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। उल्टा आपके शत्रु आपके सामने घुटने टेक देंगे। आपको एक साधारण सा उपाय हम आपको बताने जा रहा है। आपको एक शनिवार मतलब पहले शनिवार को किसी भी शनि मंदिर जाना है। शनि मंदिर जाइए, वहां पर आपको एक सरसों के तेल का दीपक जलाना है। बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, सरसों के तेल का दीपक जलाना है और यह उपाय आपको सूर्यास्त के पश्चात करना है। सरसों के तेल का दीपक जलाना है। सरसों के तेल का दीपक जलाने के पश्चात उसमें साबुत एक लौंग डाल दीजिए और वहीं पर शनि चालीसा का पाठ कर लीजिए। शनि चालीसा का पाठ यदि आपको नहीं आता है तो आपको क्या करना है, बस अपना नतमस्तक होकर के shanidev महाराज जी से इतना कह दीजिए कि उनकी कृपा आप पर बनी रहे। इतना उपाय तीन शनिवार कर लीजिए। दोस्तों, आपके लाखों शत्रुओं के खिलाफ एक तरफ खड़े हो, वो आपका एक बाल भी नहीं तो आएंगे, क्योंकि ये बात आपको शायद ना पता हो, shanimaharaj जी की कृपा यदि किसी व्यक्ति को मिल जाए तो उसका साक्षात्कार भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। दूसरी तरफ कहा जाता है कि shanimaharaj जी की गलत दृष्टि किसी व्यक्ति पर पड़ जाए तो व्यक्ति बरपश्चात हो जाता है और कोई व्यक्ति यदि आपको परेशान करने की कोशिश करेगा, आपको बरपश्चात करने की कोशिश करेगा, shanimaharaj जी के गलत दृष्टि से वह व्यक्ति बर्बाद हो जाएगा। तीसरा उपाय जो हम आपको जा रहे हैं दोस्तों, यह बंद पड़े व्यापार को चलाने का महा उपाय। यदि आपका व्यापार ठप पड़ गया, आपका व्यापार एकदम चौपट हो चुका है, केवल एक शनिवार आपको यह उपाय करना है और यह उपाय करने के पश्चात आपका व्यापार चल पड़ेगा। एक शनिवार कैसे करना है, यह उपाय आपको कब करना है, सूर्यास्त से पहले बहुत ध्यान से सुनिएगा दोस्त। तो अभी तक हमने आपको दो उपाय बताया था जो सूर्यास्त के पश्चात करना था। यह सूर्यास्त से पहले आपको करना, आपको शनिवार के दिन सुबह उठना है, नहाना धोना है। नहाने धोने के पश्चात आपको एक काला कपड़ा लेना है, उसमें इक्यावन लौंग रखनी है, काले कपड़े की बना लेनी है। पोटली shanimaharaj जी के मंदिर जाइए, shanimaharaj जी के मंदिर जाइए, आपको केवल यह करना है दोस्तों, वहां पर सरसों के तेल का दान करना है, वो भी मिट्टी के दीपक से। shanimaharaj जी के मंदिर के बाहर बहुत पंडित खड़े रहते हैं जो सरसों के तेल का दान लेते हैं। सरसों के तेल का कर दीजिए।
अब आपको सरसों के तेल का दान करने के पश्चात shanimaharaj जी के सामने नतमस्तक होना है। इसमें जिसमें आपने इक्यावन लौंग रखी है, अपने व्यापार स्थान पर लाना है। आपके व्यापार स्थान का जो एंट्री गेट है, जहां से लोग आते जाते हैं, वहां पर इसको टांग देना है। 21 दिन पश्चात किसी पोटली को उठा करके किसी भी नदी में बहा देना। आपके व्यापार में जो भी Kala Jadu, काली विद्या, ये जो बाधाएं आ रही थीं, जिसके साथ आपका व्यापार चौपट हो गया था, नहीं चल रहा था, इस उपाय को करने के पश्चात आपका व्यापार अवश्य ही चल पड़ेगा। ये एक महा उपाय है जिसको करना मत भूलिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों, कई लोग को ऐसी बीमारी पकड़ लेती है, ऐसी बीमारी जड़ लेती है जिसकी वजह से वो अपने जीवन में बहुत ही परेशान हो जाते हैं। और यदि आप भी उन लोगों में से हैं जिसको किसी ऐसी बीमारी है जिसका इलाज कराकर थक गए हैं, आपको कोई लाभ नहीं मिल रहा है, एक उपाय कर लीजिए, वो आपको हम बता रहे। यह उपाय करने के पश्चात आपके जीवन में आपकी बीमारी सदैव के लिए आपको छोड़ जाएगी। देखिए, यह उपाय करने के लिए आपको ग्यारह शनिवार तपस्या करनी होगी। यह कोई उपाय नहीं है, एक तपस्या है और इस उपाय को करने के पश्चात अवश्य ही आपकी बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। शायद ये बात आपको ना पता हो, shanimaharaj जी भगवान शिव जी को अपना गुरु मानते, इसीलिए जब भी बीमारी संबंधित कोई भी आपकी मनोकामना हो, कोई भी इच्छा हो, उसको सदैव भगवान भोलेनाथ के सामने किया था। आपको शनिवार के दिन सुबह उठना है, नहाना है, धोना है। सुबह के वक्त आपको उपाय करना है। एक तांबे का लोटा लेना है, उसको पूरा पानी से भर लीजिए, दो चार बूंद गंगा जल मिला लीजिएगा, दो लौंग ले लीजिए। आपको किसी भी शिवालय जाना है, शिवालय जाइए। सबसे पहले शिवालय पर जाने के पश्चात आपको एक लोटा जल पर मुंह उत्तर की तरफ करके चढ़ाना है। ये जो दो लौंग आप अपने घर से लेकर के आए हैं, यह शिवलिंग पर रख करके चुपचाप अपने घर आ जाना है। ग्यारह सप्ताह यह उपाय केवल भोजन छुए बिना कर लीजिए और आपकी बीमारी जो आपके पीछे पड़ी हुई थी, वो बीमारी सदैव के लिए आपको छोड़ करके चली जाएगी। यह उपाय करने के पश्चात आपको यहाँ पर भगवान भोलेनाथ का वो आशीर्वाद मिलेगा जिसके पश्चात आपको बीमारी से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यदि आप अपने जीवन साथी के साथ अपने रिश्ते की मजबूती कायम रखना चाहते हैं तो इस दिन आपको चंबे की कोई चीज लेनी चाहिए। आप चाहे तो कोई जूता या बैट ले सकते हैं। अब उसे अपने जीवन साथी के हाथों से स्पर्श कराएं और स्पर्श कराने के पश्चात उसे किसी मोर्चे को गिफ्ट कर दें। ऐसा करने से जीवन साथी के साथ आपके रिश्ते की मजबूती कायम रहेगी।